यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। आज भगवान राम को पुनर्स्थापना, पुनर्स्थापना से मतलब है उनके जन्म स्थान को पुनः रिकग्नाइज करना और उनको वहाँ पर दोबारा बिठाने की प्रक्रिया शुरू हुई। मैं सोच नहीं पा रहा हूँ कि इस मूवमेंट को मैं कैसे शेयर करूँ। मैं अभी कई न्यूज़ चैनल्स के साथ था और वो चैनल्स मुझे बोल रहे थे कि आप बताएं कि ऐसा कैसा लग रहा है, लेकिन मैं उनको सबको बोल रहा था कि मैं एक्सप्रेस ही नहीं कर सकता कि ये, ये ऐतिहासिक क्षण कैसे, मैं कैसे ऑब्जर्व करूं, ये मेरे लिए क्या है, ये हमारे देश के लिए क्या है, ये हमारे लोगों के लिए क्या है, इस संसार के लिए क्या है। इस संसार के तारणहार, इस संसार के खवैया, इस लोक से लेके परलोक तक के सारे संसाधनों के मालिक भगवान राम, जिनके एक मंदिर, भगवान की फिलॉसफी, भगवान के जो चरित्र है, भगवान का जो आ, रहा है, उनका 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 व्यवहार रहा है, उनकी शिक्षा रही है, उनके संस्कार रहे हैं, वो संस्कार तो अद्वितीय हैं, उनको तो छोड़ दीजिए, वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मतलब वो गण गण में, रग रग में विद्यमान है, उसका कोई तोड़ नहीं, उसके बारे में कुछ नहीं सोचा जा सकता। लेकिन फिजिकली भी मंदिर जहां पर भगवान का जन्म हुआ उस स्थान पर मंदिर बनाने के लिए अभी तत्काल जो मीर बाकी ने मंदिर तोड़ा था, तब से लेकर 25 पीढ़ियां, यानी कि हमारे 25 पूर्वज जिनके नाम भी हमको याद नहीं है, उन पूर्वजों ने संघर्ष किया। आप सोच सकते हैं कि भारत में मुस्लिम शासन रहा होगा और हमारे पूर्वज संघर्ष कर रहे होंगे, भारत में अंग्रेजी शासन रहा और हमारे पूर्वज संघर्ष कर रहे होंगे। ये जो हमारे देश में संघर्ष की 25 पीढ़ियां और कितने बलिदान, 4 लाख लोगों के बलिदान। एक सैनिक की बलिदान होता है, एक व्यक्ति का बलिदान होता है, एक व्यक्ति की मृत्यु किसी परिवार में होती है तो आप समझ लीजिए कि वो परिवार की पीढ़ियां याद करती हैं कि हमारे फला ऐसे चले गए, और हमने 25 पीढ़ियों में 4 लाख लोगों का बलिदान दिया है।
उन भगवान के लिए जिनको हम मानते। यही कारण था, यही कुछ तत्व थे जिनकी वजह से भारत आज भी हिंदुओं का राष्ट्र बचा है। यही कारण है कि आज भी भारत में हिंदुओं और भारत का और हिंदुओं का अस्तित्व है। नहीं तो क्या है, आज से डेढ़ हजार साल पहले खाड़ी में क्या था, लोगों को स्मृतियों में भी नहीं है। उसके साक्ष्य मिटा दिए गए, जमीन से उखाड़कर साक्ष्य मिटा दिए गए। क्यों? क्योंकि खाड़ी के लोग नपुंसक थे और कायर थे, जिन्होंने संघर्ष नहीं किया, जिनकी हत्याएं हो रही थी, जिनके ऊपर बहुत कुछ चल रहा था, जिनमें धर्म परिवर्तन करवाया जा रहा था और उनमें हिम्मत नहीं थी कि वो लड़ लें। नतीजा निकला कि खाड़ी समाप्त हो गया। अब हम यूरोप की बात करें या हम अमेरिका की बात करें या हम अफ्रीका की बात करें, आप सोच सकते हैं कि ये इनमें आज से 2000 साल पहले कौन सा रिलीजन था, क्या संप्रदाय था, किसकी पूजा पाठ किया करते थे, किसको मानते थे, किससे आ, क्या किया करते थे, आज मेमोरी में भी नहीं है। हमारे पूर्वज जो संघर्ष से लड़ते रहे, मुगलों के शासन, मुसलमानों के शासन, जो औरंगजेब जनेऊ तोलता था, जनेऊ तोलता था कि जनेऊ तोल कर मेरी मैं मेरा मैं मुझे दान करो, तब मैं कुछ पदभार दूंगा, कुछ किसी का प्रमोशन करूंगा और ये करूंगा। उस औरंगजेब के शासनकाल में, उसके पितामह और उनके पूर्वजों के शासनकाल में भी तुलसीदास जी रामचरितमानस लिख रहे थे। इस भगवान राम के इस मंदिर के लिए हम संघर्ष कर रहे थे। चार लाख लोगों की शहादत दी है, चार लाख लोगों ने बलिदान दिया है, पच्चीस पीढ़ियों ने इस भगवान के इस मंदिर पर, भगवान के इस स्थान के लिए संघर्ष किया है। कई युग बदले, मुसलमान शासन आए उनके समय पर। तुलसीदास जी लिखते हैं अपने उसमें कि मैं जहां पर बैठा हूं, भगवान के मंदिर में जाते हैं और भगवान के मंदिर में कहते हैं दुर्भाग्य है कि मैं यहाँ पर बैठा हूँ, ऐसे बैठा हूँ, फिर भी मेरे राम मेरे मन में है, इस स्थान में फिर भी मुझे आस्था है, जबकि ये एक मस्जिद बना दी गई है। ये तुलसीदास जी अपने उसमें लिखते हैं, तोड़कर बनाई गई। आप सोचिए किस प्रकार की आस्था भारत के लोगों की रही होगी, किस प्रकार की आस्था भारत में रही होगी। आज सवेरे न्यूज़ पढ़नी शुरू की तो पता लगा कि अमेरिका में टेम्पल्स ऑर्गेनाइजेशंस, अमेरिका की टेम्पल ऑर्गेनाइजेशंस ने एलईडी लाइट्स के बड़े बड़े कार्यक्रम तय किए। यहां तक कि व्हाइट हाउस के बाहर एलईडी लाइट्स का पूरा वृतांत भगवान का पूरे देश को बताना, पूरे यूएस को बताना, यूरोप में कितने भव्य कार्यक्रम चल रहे हैं, क्या-क्या नहीं हो रहा है, इन सबको दिखाना, इन सबको बनाना। और भगवान के इस कार्यक्रम में, भगवान के इस स्थापना में, पुनर्स्थापना में साक्षी लोग हैं, तो जो जैसे कर सकता है वैसे कर रहा है। सोचने की बात है कि आज ये ऐतिहासिक पल में हम और आप सब, इस संसार का प्रत्येक नागरिक, वो किसी भी संप्रदाय का हो, वो किसी भी देश का हो, वो किसी भी जाति का हो, वो किसी भी धर्म को मानने वाला हो, वो किसी लोक का हो, आज उसकी दिवाली है। आज के दिन दीपक जलाना बनता है। इसके साथ हम सब आपको एक, सभी को एक नया आह्वान करना चाहते हैं। वो आह्वान ये है कि क्या आज के दिवस पर जिस समय भगवान का शिलालेख हो, भगवान के मंदिर का शिला, शिला पूजन हो, उस समय पर हम शंखनाद कर सकते हैं। शंखनाद की खास बात यह है कि वो निगेटिविटी को भगाता है। शंख बजाते हैं, हम युद्ध छेड़ते थे तो शंख बजाते थे, युद्ध खत्म करते थे तो शंख बजाते थे, पूजा की शुरुआत करते हैं तो शंख बजाते हैं, हम मुहूर्त निकालते हैं तो शंख बजाते हैं। मुहूर्त कोई भी हो, शंख बजाकर ही पूजा शुरू की जाती है। हम शायद भूल गए। हम मंदिर की शुरुआत सुबह करते हैं, भोर काल में सवेरे चार बजे शंख बजाकर की जाती थी, और वो शंख से शंखनाद होता था, और शंखनाद से ये आवाहन होता था कि भैया सवेरा हो गया है, भगवान के लिए प्रस्तुत हो जाओ, नहाओ धो और चले आओ। हम शंखनाद भूल गए। शंखनाद का स्थान उसी पैटर्न पर मुझे लगता है कि मुसलमानों ने ये वांग लगाना शुरू कर दिया, अजान करना शुरू कर दिया। ये उसका एक प्रतिरूप रहा होगा, उसकी कॉपिंग रही होगी। बाद में लाउड स्पीकर आ गया तो लाउड स्पीकर पर लगाना शुरू कर दिया, लेकिन हिंदू समाज शंख भूल गया। हम सबको चाहिए कि दिन में जितने मुहूर्त होते हैं, जितने बार मुहूर्त निकलता है, उतने बार उस मुहूर्त के समय पर क्या घर घर में बच्चा बच्चा ये अभ्यास कर सकता है कि हम शंखनाद करें और एनवायरनमेंट को स्वच्छ करें। आज भगवान के इस मंदिर का पुनर्निर्माण शुरू होने पर हम सब क्या प्रतिज्ञा ले सकते हैं कि संसार भर में जहां हिंदू है, जिन देशों में कानूनी अनुमति ना हो उनको छोड़ दीजिए, लेकिन हम सब अपने दिन की शुरुआत, अपने कार्य की शुरुआत और अपने मुहूर्तों की शुरुआत शंखनाद करके करें। हम शंख बजाएं।
अब वो शंख कभी-कभी ये संभव है कि अजान के समय पर भी चलेगा, क्योंकि मुहूर्त हम मुहूर्त के हिसाब से चलते हैं। हो सकता है कि मुहूर्त कभी किसी ऐसे विषय पर आ जाए जब कन्फ्लिक्ट आए, तो उसके लिए भारत सरकार को कानून बनाने पड़ेंगे, कुछ व्यवस्था करनी पड़ेगी। लेकिन अभी जब तक कोई व्यवस्था नहीं है, जब तक ये नहीं रोका जा रहा है, तब तक तो हम शंखनाद किसी भी समय कर सकते हैं। तो क्या ये शंखनाद है? आज का दिवस ये शंखनाद नहीं है कि हम शंखनाद करते हैं कि अब भारत पुनः जो ग्लानि से हजार वर्ष से जी रहा था, उस हजार वर्ष की ग्लानि को छोड़कर भगवान राम के इस मंदिर की शुरुआत से हम पुनः शंखनाद करते हैं। और ये शंखनाद जीवन पर्यंत सृष्टि जब तक रहेगी तब तक हम शंखनाद करेंगे और ये आवाहन हमारे समाज को दिखाते रहेंगे कि आओ उठकर खड़े हो जाओ, हम सब एक हैं। मंदिरों में पूजा शुरू हो तो शंखनाद किया जाए, मंदिरों को दीपदान किया जाए तो शंखनाद किया जाए, भगवान की आरती हो तो शंखनाद के साथ आरती हो, मुहूर्त पर कोई पूजा पद्धति विधि हो तो शंखनाद के साथ हो। इसके बड़े लाभ होने वाले हैं, सेकुलरिज्म स्ट्रक्चर को भी बड़े लाभ होने वाले हैं, सेकुलरिज्म को बड़े लाभ होने वाले हैं। इसका मैं आह्वान करता हूं कि आज से भगवान के मंदिर का शिलान्यास होने के बाद हम शंखनाद करेंगे और शंख बजाकर हम अपने कार्यों की शुरुआत करेंगे। देखते हैं क्या नतीजा निकलता है। दूसरा, इस ऐतिहासिक क्षण को मैं रिमेंबर नहीं कर सकता। मुझे लगता है हम सब इस ऐतिहासिक क्षण को किस प्रकार सेलिब्रेट करें, आप अपने अपने तरीके से कर लीजिए। मेरा तरीका है कि मैं शंखनाद करूंगा। हम सभी कुछ ना कुछ ऐसा करें कि हमको प्राउड हो अपने ऊपर कि हम भी इस ऐतिहासिक क्षण के साक्षी हैं, हम भी इस ऐतिहासिक काल के युग के साक्षी हैं, जिस समय हजारों लाखों वर्षों से ये जो भगवान का अस्तित्व पर सवाल अभी कुछ समय से शुरू किया था, वो पुनर्स्थापित करें। भगवान पूरे संसार के हैं, कोई जाति धर्म से उनका कोई जाति धर्म संप्रदाय और लिंग से कोई लेना देना नहीं है। सृष्टि के निर्माता हैं, इस सृष्टि को बनाने वाले हैं, इस सृष्टि को चलाने वाले हैं। मृत्यु के बाद भी राम नाम सत्य है, सत्य बोले मुक्ति, यानी कि उस लोक में भी हमार हमको ले जाने वाले राम हैं। हम सभी को ऐसे आवाहन करने चाहिए, ऐसे कुछ ना कुछ करना चाहिए। आप अमेरिका में बैठे जहाँ दूसरा कॉन्स्टिट्यूशन चलता है, जो दूसरा देश है, यहाँ से गए हुए लोग हैं, यूरोप में यहाँ से गए हुए लोग हैं, सिंगापुर में यहाँ से गए हुए लोग हैं, ऑस्ट्रेलिया में यहाँ से गए हुए लोग हैं, वो शंखनाद कर रहे हैं।
वो आवाहन कर रहे हैं, वो अपने यहाँ उन लोगों को जो इन विषयों पर कम जानकारी रखते हैं उनको आवाहन करके बता रहे हैं कि भगवान के अस्तित्व का मतलब क्या। सेकुलर स्ट्रक्चर संसार में कहीं पहले डेवलप हुआ तो वो डेवलप हुआ भगवान राम से, ये हमारे स्ट्रक्चर से संसार भर में सब चला। ये सब हमको ध्यान रखना चाहिए और हमें अपनी अगली पीढ़ियों को ये ज़रूर देना चाहिए। हमारी 25 पीढ़ियों ने हमें जो दिया उसका नतीजा ये मंदिर का निर्माण है। तो हम अगली सैकड़ों हज़ारों पीढ़ियां जो हमारी चलने वाली हैं उन पीढ़ियों को ये, ये ऐतिहासिक पल किसी न किसी माध्यम से वीडियो रिकॉर्ड करिए, फोटो खींचिए, फोटो फ्रेम करिए, कुछ ना कुछ करिए ताकि आपके आने वाले वंशज ये कहें कि नहीं, मेरे पितामह, मेरे दादा, मेरे बाबा, मेरे ये, मेरे वो, जिस समय राम मंदिर का निर्माण शुरू हुआ था विवादों के बाद, उसके साक्षी हैं। हमारी ये वीडियो मेरी आगे आने वाली पीढ़ियां देखेंगी कि मैं साक्षी था उसका। आप भी बनिए। जय श्री राम।
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।